नमस्कार सभी छात्रों को। आज हम Visionary Classes में पर्यावरण विज्ञान से जुड़े हुए जो टॉपिक्स हैं, जो कि यूनिट वन का टॉपिक है और बीए, बीकॉम, बीबीए, बीसीए और NCWEB के छात्रों के लिए जो कि सिलेबस में आने वाले एग्जाम्स के लिए ज़रूरी है, वो सारे टॉपिक्स को हम आज कवर करने जा रहे हैं। और आज का जो टॉपिक्स रहेगा वो हिंदी माध्यम से रहेगा। तो ये जो पहला यूनिट आज हम पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें कि हम देख रहे हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है व्याख्यान वन, जिसमें कि बोला गया है कि पर्यावरण का अध्ययन एक बहुविषयक प्रकृति का होता है। मतलब क्या है कि उसमें बहुत सारे चीजें होती हैं पर्यावरण विज्ञान में, जैसे कि हम अलग-अलग विषय पढ़ते हैं एक पर्यावरण अध्ययन की जब हम बात करते हैं। ठीक है, तो आज हम चलते हैं पहले लेक्चर की ओर। तो पहले लेक्चर में जो विषय है रहेंगे हमारे, वो ये रहेगा पर्यावरण का अध्ययन बहुविषयिक प्रकृति उसकी क्यों है। ठीक है, तो ये बहुविषयक का अर्थ क्या होता है कि मल्टी डिसिप्लिनरी, मल्टी डिसिप्लिनरी। ठीक है, मल्टी डिसिप्लिनरी का मीनिंग होता है कि एक पर्यावरण अध्ययन के अंदर में बहुत सारे विषय होते हैं, जैसे कि रसायन विज्ञान होता है, भौतिक विज्ञान होता है, जीव विज्ञान होता है। इसी तरीके से अलग-अलग विज्ञान जो होता है पर्यावरण अध्ययन के अंदर होता है। और पर्यावरण अध्ययन को हम बहुविषयक प्रकृति क्यों बोलते हैं, ये एक आने वाला प्रश्न हमेशा परीक्षा में रहता है। तो कि ये पहला विषय है। इसके बाद जो दूसरा विषय है उसमें हम पढ़ेंगे पर्यावरण के घटक। तो पर्यावरण के घटक की अगर हम बात करें, हमारे चारों तरफ अगर हम देख सकते हैं तो बहुत सारे मंडल मौजूद हैं, जैसे कि वायुमंडल जिसमें हवा बहती है, जल मंडल जिसमें कि तुम्हारा पानी रहता है, स्थल मंडल पृथ्वी का मंडल जिसपे आप लोग सब घर बना के, पशु पक्षी भी घर बना के, और जो बाकी जो इंसान हैं और बिल्डिंग्स है, अलग-अलग तरीके के तुम्हारे जंगल हैं, ये सब किस मंडल में आता है? ये सब स्थल मंडल में आता है, जिसके ऊपर पूरा का पूरा जमीन बिछा हुआ है। ठीक है, फिर आता है आपका जीव मंडल। तो ये जो जीव मंडल है ये कौन सा मंडल है? जीव मंडल एक मंडल है जिसमें कि सारे के सारे जो जीवित वस्तुएं हैं वो सब जीव मंडल में गिने जाते हैं। ठीक है, तो ये तीसरा विषय जो आज हम पढ़ने वाले हैं, विषय तीसरा विषय रहेगा वो रहेगा दायरा और महत्व।
विषय में दायरा और महत्व रहेगा। तो दायरा और महत्व में आप देख सकते हैं कि स्थिरता और सतत विकास के अवधारण ना, ठीक है। तो इसमें अगर हम बात करें स्थिरता और सतत विकास की अवधारणा का अर्थ क्या होता है कि आपको पर्यावरण की जो पाए जाने वाले जो खनिज पदार्थ हैं या अलग-अलग तरीके के रिसोर्सेस हैं, जैसे कि अगर हम बात करें जल एक तरीके का रिसोर्स है, एयर एक, एक तरीके का रिसोर्स है, आपका मिट्टी जमीन एक तरीके का रिसोर्स है, आपके जो जीव जंतु हैं वो भी एक तरीके के रिसोर्स हैं जिसको बचाने की जरूरत है, क्योंकि वो सभी सभी कहीं ना कहीं किसी तरीके से गंदगी का शिकार हो रहे हैं। अगर कोई भी चीज गंदगी का शिकार हो रही है तो उसको बचाना बहुत ही जरूरी होता है। इसलिए हम लोग को स्थिरता और सतत विकास की अवधारणा के ओर सोचने की जरूरत है, जिसको हम बोलते हैं sustainable development. This is called as sustainable development, ठीक है। फिर आता है पर्यावरणवाद का संक्षिप्त में इतिहास। पर्यावरणवाद होने का संक्षिप्त में क्या इतिहास रहा है, इस चीज पे भी हम चर्चा करने वाले हैं। तो आइए चलते हैं हमारा पहला विषय की ओर, जो कि आज का लेक्चर में रहेगा मूल्य तथ्य, जो कि रहेगा पर्यावरण अध्ययन के बहुविषयक प्रकृति होने का राज, ठीक है। तो जो पहला पर्यावरण अध्ययन के बहुविषयक प्रकृति होने का जो राज है वो क्या है, हम जानते हैं पहले। तो पर्यावरण की अगर हम बात करें तो पर्यावरण एक फ्रांस का शब्द है, जो कि फ्रांसीसी शब्द है, वो फ्रांस से आया हुआ है, जो कि इनवॉर्म, इनवॉर्नर, इनवॉर्नर, इनवॉर्नर नाम के वर्ड से आया था, लिया गया था, जिसका अर्थ था घेरना और घेरना जिसमें आसपास के सभी जीव और गैर जीवित चीजें शामिल हों। मतलब क्या है, जीवित मतलब तुम्हारे बायोटिक, मतलब जो जीवित है, और गैर जीवित मतलब एबायोटिक, ठीक है। तो जीवित का अर्थ अगर हम बात करें तो जीवित में क्या आएगा आपका, हवा, जल, मिट्टी, ठीक है, ये सब आपके गैर जीवित हैं, दीज आर ऑल गैर जीवित, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो है आपके गैर जीवित यंत्र हैं, गैर जीवित चीजें हैं जो कि शामिल हैं इसमें। तो आगे अगर हम चलें तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं पर्यावरण में हमारे पास अध्ययन करने के लिए विभिन्न घटक हैं, विभिन्न घटक, जिसमें से जलमंडल जल को दर्शाता है, वायुमंडल में वायु रहता है, स्थलमंडल में भूमि जिसको मिट्टी भी बोलते हैं, और इन सब घटकों के बीच में अंतर संबंध होता है। मतलब क्या होता है अंतर संबंध का, कि आप जैसे कि जान सकते हो कि अगर जमीन की मैं बात करूं तो जमीन के अंदर भी पानी मौजूद है जिसको हम ग्राउंड वाटर बोलते हैं, जो कि जमीन के अंदर मौजूद है। तो जलमंडल एक तरीके से तुम्हारा जमीन के अंदर भी रहता है, तो इसलिए जलमंडल और वायुमंडल एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। उसी तरीके से अगर हम बात करें तो कहीं पे भी अगर आप देख सकते हो कि तालाब है या कहीं पे आपका किसी तरीके का कोई रिवर है, तो उसमें से क्या हो रहा है, उसमें से अगर पानी अगर बाष्प बन के ऊपर उठ रहा है तो वो कहाँ जा रहा है, बाष्प बन के जो पानी ऊपर उठ रहा है वो वायुमंडल में जा रहा है। तो इस तरीके से वायुमंडल और जलमंडल भी जुड़े हुए हैं। तो स्थलमंडल, जलमंडल और वायुमंडल वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, उनके बीच में एक अंतर संबंध होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, क्या, पर्यावरण के घटक के बीच का अंतर संबंध। ओके, तो इस वजह से भी पर्यावरण एक तरीके से बहुविषयिक प्रकृति का होता है क्योंकि उसमें अलग-अलग घटकों की बात की जाती है। फिर आता है आपका तीसरा जो पॉइंट है वो बता रहा है कि पर्यावरण अध्ययन में वनस्पति विज्ञान, ठीक है, एग्रीकल्चर जरूर, प्राणी विज्ञान जो कि लाइफ साइंसेस है, सूक्ष्म जीव विज्ञान, ठीक है, माइक्रोबायोलॉजी, अनुवंशिक, ठीक है, जैव रसायन, जैव प्रौद्योगिक सहित जीवन में विज्ञान शामिल हैं, ठीक है, जो कि जीवक घटक और उनकी बातचीत को समझाने में मदद करता है। ठीक है, तो अगर हम बात करें ये वनस्पति विज्ञान हुआ, प्राणी विज्ञान हुआ, माइक्रोबायोलॉजी हुआ, ये जिस तरीके के विज्ञान हैं ये हमारे जैविक घटक, जैविक घटक का मीनिंग अगर हम समझें तो this is called as biosphere, ठीक है, जिसमें जीव जंतु रहते हैं, उनके कौन कौन से प्रोसेस हो रहे हैं, उनके शरीर में क्या हो रहा है, उनके आसपास क्या हो रहा है, किस वजह से वो प्रभावित हो रहे हैं, जो जीव जंतुएं हैं, उन सबको दर्शाने के लिए जैविक घटक में ये सारे चीजों के अध्ययन होते हैं, इन सब विज्ञान के भी अध्ययन होते हैं। तो इस वजह से पर्यावरण अध्ययन जो है एक तरीके से बहुविषयक है, ठीक है।
आगे अगर हम पढ़ते हैं तो इसमें अगर हम बात करें तो यहाँ पे अजैविक घटकों के बारे में, तो अजैविक घटकों के बारे में अगर हम पढ़ने जाएंगे जिसमें भौतिकी और रासायनिक संरचना और ऊर्जा हस्तांतरण और प्रभाव को भौतिकी, रसायन विज्ञान, भूविज्ञान, वायुमंडलीय विज्ञान, समुद्र विज्ञान, भूगोल की बुनियाद अवधारणा की मदद से समझा जाता है। ठीक है, तो अगर अजैविक घटकों की बात करें, ठीक है, तो अजैविक घटकों की अगर आप बात करने जा रहे हो तो इसमें क्या होगा, इस चीज में आपको अजैविक घटकों में आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा फिजिकल और केमिकल। ठीक है, भौतिकी मतलब क्या होता है कि फिजिकल, जो बाहर से दिखने वाला चीज है, इसको हम बोलते हैं फिजिकल। ठीक है, बाहर से दिखने वाली चीजें। और अजैविक घटकों में अगर हम फिजिकल के बाद केमिकल की बात करें, रासायनिक संरचना, तो ये आपका क्या होगा, केमिकल। ठीक है, तो जीविक और अजैविक घटकों में क्या हो रहा है, आपका ऊर्जा का हस्तांतरण हो रहा है। ऊर्जा का हस्तांतरण का मतलब क्या है कि फ्लो, ऊर्जा किस तरीके से बह रही है, एनर्जी का फ्लो। ये अगर हम बात करें एनर्जी के फ्लो की बात कर रही है, ऊर्जा किस तरीके से एक जगह से दूसरी जगह बह रही है, इस विषय पे चर्चा हो रही है। ठीक है, जिसमें कि समझने के लिए आपको क्या जानने की जरूरत है, फिजिक्स, भौतिकी, रसायन विज्ञान, आपका केमिस्ट्री, वायुमंडल विज्ञान, एटमॉस्फेरिक साइंस, समुद्र विज्ञान, ओशनोग्राफी और भूगोल जो कि ज्योग्राफी है, इन सबको पढ़ने की जरूरत है। ठीक है, तो इसके अलावा क्या होता है, इसके अलावा हम लोग को सामाजिक आर्थिक पहलुओं को निपटाने के लिए भी हम लोगों को क्या करना होता है, हमको कुछ और विज्ञान की जरूरत होती है, जिसमें कि प्रबंधन और मॉडलिंग की बात की जाती है, मैनेजमेंट और मॉडलिंग की बात की जा रही है। प्रबंधन मतलब होता है मैनेजमेंट और मॉडलिंग मतलब होता है कि किस तरीके से आने वाला जो समय है उसमें पर्यावरण में क्या बदलाव आएंगे, ये सब सोचने की भी बात की जाती है, किसमें, मॉडलिंग में की जाती है। फिर आता है आपका सांख्यिकी विज्ञान और कंप्यूटर साइंस। ठीक है, तो स्टैटिस्टिक की बात करें, दिस सांख्यिकी विज्ञान जो होता है वो स्टैटिस्टिक होता है, ये अपने थोड़ा बहुत जानते होंगे, जो कि इकोनॉमिक्स एंड पॉलिटिकल साइंस वाले जो बच्चे हैं, they know it what is statistic. तो स्टैटिस्टिक प्लस कंप्यूटर विज्ञान, कंप्यूटर साइंस विज्ञान जो होता है वो इन सब चीजों को समझने में काफी हद तक मदद करता है। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसके अलावा अगर हम देखने जाएं तो पर्यावरण में इंजीनियरिंग, भी आता है। पर्यावरण इंजीनियरिंग की भी बात की जाती है, इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग, सिविल इंजीनियरिंग की भी बात की जाती है, क्योंकि सिविल इंजीनियरिंग क्यों जरूरत है? सपोज करो कि आपको कहीं घर बनाना है, तो घर बनाने के लिए सिविल इंजीनियर की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, क्योंकि वो पानी कहाँ से फ्लो करेगा, पानी का पाइप किस तरीके से बनेगा, आपके घर तक पानी कितना हाइट पे पहुंचेगा, ये सब चीजों को पढ़ाने के लिए भी आपको क्या चाहिए, सिविल इंजीनियरिंग का ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। फिर आता है हाइड्रोलिक्स और केमिकल इंजीनियरिंग, ठीक है, केमिकल इंजीनियरिंग की भी बात की जाती है। इन सब का क्या किया जाता है कि इसके बेस पे जो टेक्नोलॉजी बनती है, ठीक है, वो क्या करती है, प्रदूषण के नियंत्रण में काम आती है। सबसे जरूरी चीज, पर्यावरण विज्ञान आप पढ़ क्यों रहे हो? पर्यावरण विज्ञान आप पढ़ रहे हो क्योंकि आपको सबसे जरूरी चीज क्या है, प्रदूषण का नियंत्रण के लिए पढ़ रहे हो, ठीक है, वो सबसे जरूरी चीज है आपके प्रदूषण के नियंत्रण के लिए पढ़ रहे हो। फिर क्या है, अपशिष्ट विचार उपचार, ठीक है, इसका उपचार भी करना है, ऐसा नहीं कि सिर्फ इसको पढ़ लेना है, ठीक है, उपचार भी करना है। फिर आता है क्या, स्वच्छ प्रौद्योगिकी के विकास के लिए। स्वच्छ प्रौद्योगिकी विकास मतलब क्या है, cleaner technology, clean clean technology का यूज करना, गंदे वाले टेक्नोलॉजी नहीं जहां से पॉल्यूशन हो रहा है, क्लीन टेक्नोलॉजी का यूज करना स्वच्छ प्रौद्योगिकी के विकास में संबंधित विभिन्न तकनीकों का आधार होता है। कौन? जो भी इंजीनियरिंग वाला फील्ड होता है वो आपको नियंत्रण, प्रदूषण को नियंत्रण करने में भी मदद करता है, क्लीन टेक्नोलॉजी बनाता है, जिससे कि क्या हुआ कि तकनीकी आधार पे आप प्रदूषण होने वाले जो पर्यावरण में जितने सारे प्रदूषण हो रहे हैं अलग-अलग घटकों में, उनको आप रोक सकते हो, ठीक है। तो मल्टीडिसिप्लिनरी नेचर ऑफ जो EnvironmentalScience है वो इस वजह से है क्योंकि उसमें बहुत सारे विषय हैं और साथ ही साथ हर विषय जो है वो अपने आप में कुछ खास है और किसी तरीके से मदद कर रहा है पर्यावरण को में सुधार लाने के लिए और प्रदूषण को रोकने के लिए, ठीक है। तो आज का लेक्चर में हम यहीं रखते हैं, ये पहला विषय था। दूसरे लेक्चर के लिए अभी हम कुछ देर में ही दूसरे लेक्चर्स को भी लाएंगे। तो आज का लेक्चर में आपको अगर कोई अगर समस्याएं हैं तो आप कमेंट बॉक्स पे लिख सकते हैं, और अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा है तो please like and subscribe our channel. Thank you.